और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ KC Tyagi मौजूद हैं, JDU के वरिष्ठ नेता। बहुत बहुत धन्यवाद सर जुड़ने के लिए। कल इंडिया की बैठक में मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रस्ताव संयोजक प्रधानमंत्री के तौर पर ममता बनर्जी ने पेश किया। क्या आप लोगों की सहमति थी? क्या हुआ था वहां?
नहीं, जो प्रस्ताव है उसको लेकर के जो मुंबई में बैठक थी इंडिया घटक दलों की, उसमें सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास हुआ है कि किसी को भी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के रूप में न प्रोजेक्ट करके सिद्धांतों को और 140 करोड़ जनता के चेहरे को प्रस्तुत किया जाएगा, नंबर एक। नंबर दो, एक दिन पहले ही ममता दीदी अरविंद केजरीवाल जी से मिलकर के दिल्ली के संपूर्ण मीडिया के सामने घोषणा करती है कि हम किसी को भी प्रधानमंत्री पद के लिए प्रस्तुत नहीं करेंगे। जो वक्तव्य उन्होंने दिया है वो संपूर्ण इंडिया का वक्तव्य नहीं है, निजी तौर पर वो इस तरह के वक्तव्य देने के लिए स्वतंत्र हैं। जहाँ तक नीतीश जी का प्रश्न है, <clears throat> नीतीश जी ने स्वयं भी कई अवसरों पर और पार्टी ने कभी कोई प्रस्ताव पास करके नहीं कहा है कि उनको संयोजक बनाया जाए या उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाए। और इंडिया गठबंधन के वो जन्मदाता हैं। पिछले साल सितंबर में उन्होंने तीसरे मोर्चे की सारी संभावनाओं को खारिज करके इसको पटना में मूल रूप दिया था। वो बगैर संयोजक के इसके जन्मदाता भी हैं और इसके संयोजक भी हैं, और जातिगत जनगणना करा करके उसके आंकड़े प्रकाशित करके गरीबों को, दुर्बल वर्गों को आवाज़ दे करके वो किसी संयोजक के पद से भी हमारे लिए बड़े हो गए।
बिल्कुल, संयोजक के पद से बड़े हो गए तो इस बात से एक तरह से मोहर लगती है त्यागी जी, जो कहा जा रहा है नीतीश कुमार नाखुश होंगे, शायद इसीलिए लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार जल्दी निकल गए थे कल की बैठक से।
नहीं, वो ना जल्दी निकले हैं ना वो नाराज़ थे। ये जो इंडिया है ये हमारा बच्चा है, हमने इसको जन्म दिया है, हम इससे कैसे नाराज़ हो सकते हैं। हम तो चाहते हैं कि दो हज़ार दो सौ बहत्तर का जो मैजिक नंबर है उसको ये पार करे और भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले एक मजबूत विकल्प तैयार हो। किसी अन्य कारणवश वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं थे, लेकिन पूरी डेलिब्रेशंस में उन्होंने हिस्सा लिया है।
बिल्कुल सर, तो ये कहा जा रहा है कि प्रस्ताव के बारे में अगर विचार विमर्श नहीं किया गया तो ये ठीक नहीं है।
निधि जी, मैं चाहता हूं कि भविष्य में हम और परस्पर सहयोग और सद्भाव के साथ काम करें और जो फैसले सामूहिक तौर पर होने चाहिए उनको एक व्यक्ति या दल के द्वारा प्रचारित या प्रसारित ना किया जाए। इससे जो इसका सामूहिक नेतृत्व का निर्णय लेने का क्षमता है उस पर प्रश्न चिन्ह उठते हैं। ममता दीदी के लिए सम्मान है, उनके विचार सम्मानीय हैं, लेकिन वो अगर सर्वसम्मति बनाते का बनाने का इस विषय पे प्रयास करती किसी के भी नाम पर तो ज़्यादा बेहतर होता।
बिल्कुल। तो सर 2024 की चुनौती गंभीर है विपक्ष के सामने और राजनीति में सब जानते हैं कि परतें होती हैं, तो जो ये प्रस्ताव आया इससे तो जो इंडिया गठबंधन है उसको तो ठेस ही पहुंची।
नहीं, उतना भी गंभीरता से आप मत लीजिए, वो आया और चला गया। और ये आपके चैनल पे मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ कि 2024 में कोई भी चेहरा हम लोग प्रोजेक्ट नहीं करेंगे। ये हमारे मुंबई में हुई जो मीटिंग है उसका फैसला है और फैसले मिनटों में और किसी व्यक्ति के कहने से नहीं बदले जाते।
बिल्कुल, जो जो नीतीश जी की बात आप कर रहे थे, JDU के तो पोस्टर्स भी लग गए थे बैठक से एक दिन पहले पटना में, जिसमें लिखा था कि अगर सच में जीत चाहिए तो फिर एक निश्चय एक नीतीश चाहिए।
निधि जी, सबको अपने अपने नेता को परिभाषित करने का, गौरवान्वित करने का अधिकार है। ऐसा प्रयास ममता दीदी भी, शरद पवार जी का भी, नीतीश कुमार जी का भी, लालू जी का भी, राहुल जी का भी, खड़गे जी का होता रहता है। लेकिन ये गठबंधन का सामूहिक फैसला नहीं है। जनता दल यू के वर्कर मानते हैं जिस निष्ठा के साथ उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन में सुचिता का परिचय दिया, परिवारवाद से दूर हैं, भ्रष्टाचार से दूर हैं, उनको लेकर के प्रधानमंत्री ने खुद टिप्पणी की है कि डॉक्टर लोहिया, जॉर्ज फर्नांडीज और नीतीश कुमार सरीखे लोग ही सच्चे समाजवादी हैं। तो कार्यकर्ता अगर अपनी सॉलिडरिटी, एकजुटता एक्सप्रेस करते हैं किसी भी नेता के लिए, तो उसको हम अन्यथा नहीं लेते और बुरा भी नहीं मानते।
जी सर, जानकारी ये भी मिली कि 29 तारीख को दिल्ली में JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है, क्या मकसद है इसका?
एक तो मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ आपके माध्यम से, चूँकि कई चैनल पे खबर चली है कि नाराज हैं और उसी के परिदृश्य में ये बैठक हो रही है। ये बैठक इंडिया गठबंधन की तारीख तय होने से भी एक महीने पहले तय हो गई थी।
ये डेढ़ महीने पहले बैठक तय हुई थी और पिछले जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसमें एक सिस्टम है, तीन महीने में छः महीने में एक मर्तबा राष्ट्रीय कार्यकारिणी होनी चाहिए। पिछले छः महीने से नहीं हुई थी, लिहाजा सभी चीज़ों पर अपनी प्रतिबद्धता दिखाते हुए, अपने नेता के प्रति एकजुटता देखते हुए और इंडिया में अपनी भूमिका को और कारगर और स्पष्ट बनाते हुए ये मीटिंग है। इसका अन्य कोई अर्थ नहीं है, ये इंडिया गठबंधन को और मजबूती देने के लिहाज से है और अपने नेता नीतीश कुमार के प्रति एकजुटता दिखाने के लिए।
सर, आखिर में एक सवाल, 22 तारीख को सांसदों के निलंबन के विरोध में जो इंडिया गठबंधन है उसके देश भर में प्रदर्शन विरोध होने वाला है, वो हो रहा है ना, आप उसमें भाग लेंगे?
अब वो अब वो तो वो इंडिया का फैसला है। और एक जानकारी मैं आपके चैनल से और देना चाहता हूं कि अगले वर्ष 2024 में जनता दल यू भी अपनी अकेले बैठकें करेगा और इंडिया की बैठकों में भी शामिल होगा, जिसकी शुरुआत हम झारखंड से करेंगे।